हेलो स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सभी वेल्कम टू माई चानल आज हम वक्षीट नंबर सेवेंटीन करेंगे फॉर देट एट जुलाई 2021 क्लास टू एंड थ्री की वक्षीट एक ही जैसी है तो आप टू वाले बच्चे भी सेम करेंगे एंड थर्ड वाले भी ओके तो बच कासस सेकिन्ड है तो सेकिन्ड थर्ड है तो थर्ड लिकिंगे अपना नाम लिечाए अपने ठीच बच्चों में मानती हुकि आप सभी वाटसाब पे वैच्छवर पैक्ष्ञ की पना भूलए आप लोगों के तो लेट्स साथ विड़िए व उखशी самомस्ते प्यारे बच्चो उमीद है कि आप सब कुशल होंगे आज हम नीचे दिये गए खेल खेलेंगे आपके लिए चित्र पहली शब्द पहली और बाचीट दी गई है पहले लोग अपने घर के सदसों की मदद से हल कीजिए और कॉपी में लिखिए तो बच्चो आजकल देखा है हमने इस वी कैसे ही पैटन में आई आपकी वर्कशीट पहले चित्र पहली है देखेंगे ध्यान से एक वर हम नज़र डाल लेते पूरी वर्कशीट पर फिर है वर्ग पहली फिर है टॉक टाइम ठीक है आपको पता है इसी इसमें आरी है आजकल बाटन में तो पहला प्रशन हम कर लेते हैं दिये गए चित्रो को एक जैसा बनाने की कोशिश की गई थी पर अंतु बनाते समय चित्र दू में कुछ गल्तिया हो गई है आपको बेटर सिक चार गल्तिया लिक नहीं है लेकिन इसमें और भी हो सकती है हम देख लेते हैं ठीक है सबसे पहले तो देखेंगे चित्र एक में सन इधर है लेकिन चित्र दो में दूसरी साइट पर बना दिया गया है तो यानिकि पहली गल्ति यह ही हो गई अगला चाते के उपड़ जो यह है इधर इधर नहीं है तो यह दूसरी गल्ति है यह जो इनोंने यह बनाया है मिटी से यह कैसल इसमें इधर कुछ भी नहीं है इधर इनोंने गल्ति से ट्रौ कर दिया इस लड़की के हाथ में देखेंगे यहां पर कुछ भी नहीं है फूर इधर एक सीपी है इधर नहीं है तो यह हो गई फिफ्ट गल्ति ठीक है इधर नहीं है कुछ भी बच्चों अगर आपको और कोई गल्ति मिलती है तो आप प्लीज मुझे कमेंट में जरूर बताएंगे ठीक है चले अगले प्रेश्म पर चलते हैं नीचे वर्क पहले में कुछ मिठाईयों के नाम छिपे हुए हैं आस पास के दो या तीन अक्षरों को जोड़कर मिठाईयों के नाम ढूंड कर लिखिए ठीक है तो आज है बढ़िया मिठाईयों के नाम चलिए ढूंडते हैं इसमें सबसे पहला मुझे सबका फेवरेट दिखिया है लड़ू इधर आप लिख देंगे बेटा ये जो ड़ के नीचे हमने ऐसे लगाया है ये होता है हलांत इसको मतलब आधा ड़ है फिर पूरा ड़ और उस पे उ की मातरा बड़े उ की ठीक है उसके बाद हमने मेरे को मिला एक बालू शाही बालू शाही आपकी फेवरिट मिठाई कौन सी है कमेंट्स में मुझे जरूर बताएं पेटा हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले और वीडियो को लाइक भी जरूर करें फिर है चम चम अगला रसकुला पेटा इसमें एक दू नाम और हैं वो भी आप ढूंडेंगे और मुझे कमेंट्स में जरूर बताएंगे ठीक है इसमें आप सब की एक और चीज़ है फेवरिट जो गर्मा गर्म हम खाते हैं मीठे में ठीक है चलिए एक लापरेशन पर चलते हैं बच्छों टॉक टाइम तुसमें है प्यारे बच्छों अपने राइट हैंड साइट पर जो पिक्छर उसको केरफूली ध्यान से देखें आपको क्या लगता है यह जो लोग है इसमें क्या बाते कर रहे होंगे एक दूसरे से सोचो और डायलॉग्स पनाओ उनको तेस्टेस बोलो और अपने कॉप्र में लिखो आप अपने बड़ों की भी हेल्प ले सकते हैं अपने एल्ड़स की हेल्प ले सकते हैं तो बेटा इक बर देख लेते हैं पिक्छर को ध्यान से बिलकुल यह देखेंगे तो यह जो इनका यहागम इनको फादर भी बोल सकते हैं इनका बड़ा भाई भी लग रहा है तो यह कहते है है एची वाई है लुक वाट आई हैव ब्रॉट ठीक है इसका मतलब है देखो मैं क्या लाया हूँ तो यह जो चोटा बच्चा है दूसरा यह कहता है वाट क्या कहता है यह सेकंड ठीक है यह है वान यह है टू यह है थ्री वाट इस इट इस थैली में क्या है इसमें क्या है क्या लाए हुआ तो यह जो लड़की है यह वाली थर्ड जो जिसका डायलोग है यह कहती है I think it is a bag full of ice cream तो बेटा हमने इसमें लिखा है hey look what I have brought तो यह जो है सबसे बड़ा जो है first वाला यह कहते है देखो मैं क्या लाया हूँ तो यह जो छोटा बच्चा है यह कहता है what is it क्या लाया हूँ तो यह जो लड़की है यह कहती है I think it is a bag full of ice cream मुझे लगता है यह थेला पुरा भर के इसमें क्या है ice cream है बच्चो आपको भी ice cream अच्छी लगती है आपकी सबसे favorite ice cream कौन सी है मुझे comments में बताएंगे ठीक है और आपकी favorite मिठाई कौन सी है वो भी मुझे जरूर बताएंगे ठीक है तो students channel को अभी तक subscribe नहीं करें तो subscribe कर दीजिए video को like करें अपने friends के साथ share करें आपके मुझे पापा के लिए एक सुझाव दिया गया है बच्चो को समझाएं कि हमें अपने दोस्तों की बातों का बुरा नहीं मानना चाहिए बच्चो मैंने आपको पहले भी बताया कि आपको अपने फ्रेंड्स की बातों को बुरा नहीं माना चाहिए बुरा लगता है तो उनको बताइए कि उन्होंने आपसे इसे कहा तो उनको ऐसे नहीं कहना चाहिए था ठीक है तो COVID-appropriate behavior आपका है Keep maintaining physical distance of 6 feet or 2 yards Thank you students, thank you everyone, stay home and stay safe